Aadhaar card को डाउनलोड करने के लिए आप अपने ब्राउज़र में जाएंगे और आप टाइप करेंगे U I D I dot G O V dot in type करके आप सर्च कर देंगे, नहीं तो आपको वेबसाइट का लिंक मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप यहाँ पर लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे, भाषा सेलेक्ट करेंगे, हिंदी, इंग्लिश जो भी आप सेलेक्ट करना चाहें। आपके सामने आधार की वेबसाइट का कुछ इस टाइप का यूजर इंटरफेस खुल के आ जाएगा। आधार कार्ड को डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर आप देखेंगे ऊपर ही आपको ऑप्शन दिखाई देगा डाउनलोड आधार का, तो आप सिंपल सा इस पर क्लिक कर देंगे और आपको रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा आधार कार्ड की न्यू वेबसाइट पे। और आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, ऊपर ही आपको ऑप्शन मिल जाता है आधार कार्ड डाउनलोड करने का। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं डाउनलोड आधार, आप सिंपल सा इस पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपके सामने नेक्स्ट पेज खुल के आ जाएगा। यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन दिखाए गए, आप तीन तरीके से आधार कार्ड अपना डाउनलोड कर सकते हैं। तो जैसे कि अगर आपने अभी अपना आधार कार्ड बनवाया है, आप इनरोलमेंट आईडी से आधार कार्ड डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे इनरोलमेंट आईडी। 16 डिजिट की आप यहाँ पर इनरोलमेंट आईडी आप यहाँ पर इंटर करेंगे अपना आधार कार्ड को डाउनलोड करने के लिए। अगर आपके पास वर्चुअल आईडी है तो आप यहाँ पर नीचे वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे वर्चुअल आईडी, आप इंटर करेंगे वर्चुअल आईडी। अगर आपके पास आधार नंबर है तो आप आधार नंबर के जरिए भी अपना आधार कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप ऊपर वाला यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे आधार नंबर। तो चलिए हम यहाँ पर आधार नंबर से अपना आधार कार्ड डाउनलोड करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर इंटर करेंगे आधार नंबर और यहाँ पर आप कैप्चा टाइप कर देंगे। यहाँ पर आपको कैप्चा दिखाई देगा बॉक्स में, आपको वही टाइप कर देना है। इसके बाद आप सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देंगे। सेंड ओटीपी करते ही आपके आधार कार्ड के रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। आपको यहाँ पर ओटीपी टाइप कर देना है। ओटीपी टाइप करते ही आप वेरीफाई एंड डाउनलोड पे क्लिक करेंगे। ओटीपी वेरीफाई करते ही आपका आधार कार्ड सक्सेसफुली डाउनलोड हो जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, congratulation your Aadhaar card has been successfully download. आपका यहाँ पर आधार कार्ड डाउनलोड हो चुका है। नीचे आपको यहाँ पर पीडीएफ फाइल दिखाई देगी, तो आपको यहाँ पर सिंपल सा डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। इससे पहले आपको यहाँ पर बता दूं कि जो आपकी यहाँ पर जो पीडीएफ फाइल है आधार कार्ड की, वो पासवर्ड प्रोटेक्टेड है। तो पासवर्ड में आपको यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए दिखाया गया आपका यहाँ पर क्या पासवर्ड रहेगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर आपको दिखाया गया है। इसके बाद आप यहाँ पर डाउनलोड पे क्लिक कर देंगे, आप इसको फाइल को ओपन कर लेंगे और यहाँ पर आप टाइप करेंगे पासवर्ड और आप ओपन करेंगे और आपका दोस्तों डिजिटली आधार कार्ड ओपन होके आ जाता है। अगर आप इस आधार कार्ड को पीडीएफ फाइल में सेव करना चाहें तो आप इस आधार कार्ड को पीडीएफ फाइल में सेव भी कर सकते हैं। अगर आप इसको प्रिंट करना चाहें तो आप प्रिंटर के माध्यम से आप इस आधार कार्ड को प्रिंट भी करा सकते हैं। प्रिंट कराने के बाद आप इस आधार कार्ड को लेमिनेशन भी करा सकते हैं। तो ऐसा दोस्तों आप आधार कार्ड सिर्फ दो मिनट में ही अपना डाउनलोड कर सकते हैं। आशा करता हूं दोस्तों आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।